मध्य प्रदेश में BJP ने बड़ी जीत हासिल की है। वाकई सभी एग्जिट पोल्स को चौंकाते हुए BJP ने एक सीटों पर जीत दर्ज की है। अब तक तो आपने हर जगह पढ़ ही लिया होगा कि इस जीत का सबसे बड़ा श्रेय मुख्यमंत्री ladli behna yojana को जाता है। कहा यही जा रहा है कि एमपी के मामा को लाडली बहनों ने जिता दिया, लेकिन इस जीत की कीमत एमपी का अगला मुख्यमंत्री मध्य प्रदेश के खजाने से ही चुकाएगा। तो क्या लाडली बहनों की वजह से मध्य प्रदेश के कर्ज का बोझ और बढ़ेगा? चलिए हिसाब किताब करते हैं। ladli behna yojana महिलाओं की आर्थिक और सामाजिक स्थिति को बेहतर करने के उद्देश्य से लागू की गई है। एमपी के मुख्यमंत्री shivrajsinghchauhan ने मार्च 2023 में इस योजना को लागू करते वक्त कहा कि इससे महिलाओं का स्वास्थ्य अच्छा होगा और परिवार को भी मदद मिलेगी। करीब एक करोड़ इकतीस लाख महिलाएं जिनके परिवार की सालाना आय ढाई लाख या इससे कम है, को इस योजना के तहत लाभ मिलेगा। इसके लिए महिला की उम्र 21 से 60 साल के बीच होनी चाहिए। सीएम के मुताबिक पहले योजना के तहत हर महीने एक हजार रुपए दिए गए, फिर इसे बढ़ाकर 1250 रुपए कर दिया गया। आने वाले समय में इसे बढ़ाकर 3000 रुपए प्रति माह करने का लक्ष्य है। जून 2023 में इस योजना के तहत लाडली बहनों को किस्त मिलना शुरू हुई। इस योजना के लिए सरकार ने साल 2023 के लिए 8000 करोड़ रुपए का बजट रखा है। जाहिर है यह बजट बढ़ाया जाएगा। 2023-24 के लिए एमपी के 3.14 लाख करोड़ रुपए के बजट में से सरकार 1.02 लाख करोड़ रुपए महिलाओं पर खर्च करेगी। हमने एक सामान्य गणित लगाया कि अगर shivrajsinghchauhan के दावे के मुताबिक आने वाले समय में हर महीने एक करोड़ इकतीस लाख लाडली बहनों को 3000 रुपए दिए जाएंगे, तो एक दिन में इन लाडली बहनों पर सरकार को कुल 131 करोड़ रुपए खर्च करने होंगे हर रोज। सवाल यही है कि यह पैसा आएगा कहां से? जाहिर है इसके लिए सरकार को लेना पड़ेगा उधार यानी कर्ज। लेकिन मध्य प्रदेश फिलहाल कितने कर्ज में डूबा है ये देखते हैं। रिजर्व बैंक की एक रिपोर्ट के मुताबिक मध्य प्रदेश पर 3.76 लाख करोड़ रुपए से ज्यादा का कर्ज है। सरकार के सालाना बजट से बड़ा अब कर्ज हो गया है। कर्ज का ये पैसा भी सरकार इनडायरेक्टली जनता से ही वसूल करती है। अब एमपी सरकार के फाइनेंस पर और डिटेल में नजर डालते हैं। देखिए, मध्य प्रदेश की अर्थव्यवस्था का आकार 13.87 लाख करोड़ रुपए का है। 2022-23 के आंकड़ों के अनुसार राज्य का घाटा 3.6% है, यानी 13.87 लाख करोड़ रुपए का तीन दशमलव छह परसेंट हिस्सा सरकार का घाटा है। आरबीआई के अनुसार घाटा साढ़े तीन फीसदी तक रखा जा सकता है। इससे ज्यादा होने पर सरकार को सतर्क हो जाना चाहिए। अब एमपी की कमाई देखिए, 2023-24 में राज्य ने 2.25 लाख करोड़ रुपए की कमाई की है। इसमें सरकार द्वारा लिया गया कर्ज शामिल नहीं है। साल 2023-24 में राज्य ने 2.81 लाख करोड़ रुपए खर्च किए हैं, यानी कमाई कम है, खर्चे ज्यादा हैं। ladli behna yojana एक तरह से फ्रीबीज है, यानी मुफ्त वाली योजना है, जिसका पीएम मोदी समेत बीजेपी के कई नेता विरोध करते नजर आते हैं। लेकिन महिला मतदाताओं को लुभाने के लिए बीजेपी ने मुफ्त वाली योजना लागू की। अर्थशास्त्रियों का मानना है कि पहले से ही ज्यादा कर्ज में डूबे राज्य अगर इस तरह की योजनाएं लागू करेंगे तो अर्थव्यवस्था पर दबाव तो पड़ेगा ही। वहीं अर्थशास्त्री डॉक्टर गणेश कावड़िया ने Quint Hindi से कहा कि मध्य प्रदेश को जीएसटी के पैसे और कृषि सेक्टर से काफी फायदा हुआ है। यहां से सरकार की कमाई बढ़ी है और इसी वजह से सरकार को खर्च करने के लिए एक स्पेस मिला है। कोई भी राज्य बिना कर्ज लिए काम नहीं कर पाता है। मध्य प्रदेश की तुलना में राजस्थान, पंजाब और पश्चिम बंगाल जैसे राज्यों पर कर्ज ज्यादा है। ये बात सही है कि कर्ज लेने में कोई समस्या नहीं है, लेकिन कर्ज को समय पर चुकाना बहुत जरूरी है और कर्ज का बोझ बढ़ने न देना राज्य के लिए ही बेहतर होता है। सब कह रहे हैं शिवराज ने गुड पॉलिटिक्स की है। बात सही है, पॉलिटिक्स तो गुड है, लेकिन कहीं ये राज्य की बैड इकोनॉमिक्स ना बन जाए। बाकी खबरों के लिए देखते रहिए Quint Hindi.